आज राजीव गांधी जी की जैनती है उनको हम श्रदांजली देते हैं और हम सब आज इकत्रित हुए हैं उनको याद करने के लिए उनकी यादों को ताजा करने के लिए मैं युवर कॉंग्रेस के सभी सातियों का बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने एक भवे आयोजन यहां पर किया आप सब लोगों को आमंत रित किया और आप सब लोगों से मिलने का आप सबसे दो बात बोलने का मुझे अफसर दिया इसके लिए मैं आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं अभार बेक करना चाहता हूं दोस्तों राजीव जी के स्वर्गबास को लगबक 33 साल हो गए आज उनके जेंती है और मैं बेटा बेटा सोच रहा था कि आज वो होते तो लगबक 80 साल के होते लेकिन 80 साल के वो कैसे दिखते इसकी मैं कल्पना नहीं कर पा रहा था क्योंकि जो चहरा मुझे राजीव जी का याद है हम सब को याद है वो एक नौजवान चहरा एक मुस्कराता हुआ चहरा हस्मुक चहरा आशा और उम्मीद पैदा करने वाला चहरा है और इस मन्द से बहुत लोगों ने बाते करी हैं, हम सब उनके बारे में बाते करते रहते हैं वो एक युवा पधान मंत्री बने, देश का नेत्युत किया, कॉंग्रेस पार्टी का नेत्युत किया प्रशासन में, सरकार में, संगठन में बहुत से काम किये, करवाए लेकिन मैं चाहता हूँ कि हम सब लोग आज, कम से कम आप लोग, राजीव गांदी जी को सिर्फ एक नेता, एक पधान मंत्री, एक कॉंग्रेस पार्टी का नेता, बहां तक सीमित ना रखें और मैं समानता हूँ कि इस बात की बहुत जरुवत है कि हम याद रखें कि राजीव गांदी जी एक ऐसे इनसान थे जो एक अच्छे पिता, एक अच्छे पती, एक अच्छे बेटे थे और उनके अंदर जो इनसानियत, बिनमरता, शीतलता, दूसरों पर विश्वास करने की वो एक इनसान की खूबी थी, और हमें फक्रोना चाहिए कि हमारी पार्टी में एक ऐसे पधानवंतरी बने, एक ऐसे राश्च्छदक्ष बने, जिनको देखकर लोग उर्जा पाते थे, खुशी का एसास करते थे, और एक अच्छा इनसान बनना, राजनीत में बहुत सी प इसको राट से लोगों के दिल और दिमाग में एक अमिट छाप छोड़ कर जाए, ऐसे स्वर्गे राजीव गांदी जी थे, और हम सब को आज बड़ा फक्र है, कि हमारे देश के वो ऐसे नेता रहे, जिसको सद्यों तक लोग याद करते रहेंगे, और मुझे खुशी इस है, कि हम सब के आगरे पर आज देश की संचद में राहूल गांदी जी ने नेता पतिपक्ष का पत समाला है, और जब से वो नेता पतिपक्ष बने हैं, तब से सरकार की कुरसी हिलने शुरू हो गई है, संचद के अंदर, संचद के बाहर, मुझसे पूर वक्ता पवन खेड जी बता रहे थे, युवक कॉंग्रेस ने, और मैं आप सब को धन्यवाद देना चाहता हूं, कॉंग्रेस पार्टी दस साल विपक्ष में रही, हम में से कई लोगों ने महिनत करी होगी, कोशिश करी होगी, लेकिन युवक कॉंग्रेस ने देश के हर कौने में, विपरीत परिस्थितियों में लाठी गोलियां खाकर भी कॉंग्रेस पार्टी का निशान और नाम बढ़ाया है, मैं आप सब लोगों का धन्यवाद देना चाहता हूं, और इस देश में युवाओं को ताकत देने का, राजनितिक प्लैटफॉर्म देने का, लोगों को आगे बढ़ लिखने जाएंगे, देश का भविश बनाएंगे, और आज जो लोग सत्ता में बैठे हैं, उनको एहसास हो रहा है कि देश का नौजवान और देश का किसान अब करवट ले चुका है, बदलाव की आहट पूरे देश में हैं, आने वाली तमाम चुनोंतिय का साम में हम